सब्सक्राइब और प्रेस दे बेल आइकन फॉर लेटेस अबडेट किसी भी कीमत पर सत्ता हासिल की जाए और अपने वादों से जंता को लुभाया जाए तो फिर हम हाजिर हैं सियासत की इसी उठाप पटक को लेकर अपने खास प्रोग्राम सियासत में नमस्कार मैं हूर आशिद अली और आप देख रहे हैं बेदी खास प्रोग्राम सियासत मेरे साथ मौजूद है मेरे सयोगी काशिफ अली और हम बात करेंगे बीते दिन हुए उत्तर प्रदेश में नगर निकाय चुनाव के दूसरे चरण में मतदान को लेकर आपको बता दे कि जहां पहले मतदान में बेदी हंगामा देखने को मिला था कई जगा मारा मारी की हंगामे की और जो सबसे वड़ा मुद्दा चाया रहा एवीम का लेकिन दूसरे चरण में बिलकुल इस से उलट हमें देखा गया जहां पर एवीम की तो शिकायत नहीं मिली लेकिन वोटर लिस्ट से नाम जरूर गाय मिले वो आम इंसानों के नहीं बलकि बड़े बड़े दिगजों के नाम वोटर लिस्ट से गाय मिले तो हम बात करेंगे इसी को लेकर और यह ऐसा कई जगा हुआ कहीं कहीं पर पूरे परिवार का नाम गाय मिला तो कहीं पर कुछ हंगाबा भी हुआ कहीं पर छुट पुट जड़ा भी देखने को मिली दूसरे चरण में काशिफ क्या मतलब हर बार अब इन वार्दातों को देखके लगता है जो चोटी जैसा पिछली बार देखो उसमें इविया मशीन को लेगर हुआ और इस बार जो है वोटर लिस्ट से गायब ठीक है तो दूसरी और हम देखें तो छोटी मोटी जड़ब जो कि महां का पुलिस पर शासन की सुरक्षा के बीच हो तो भी ऐसा होता है मतलब हर बार कोई ना को हम कह सकते हैं कि एक बिलकुल मजाफ बन कर रहे हैं जिस तरीके की चीजे जो है सामने आ रही है जिस तरीके की जा बार बार ये छिप घटना है अलिगड़ से एक खबर आ रही थी कि अलिगड़ में जो है वहां पर उबतरा हुआ है बसपा और भाशपा के समर्थों के पहले चरण में भी गड़वड़ी पाई गई थी और दुबारा से फिर वहीं शिकायत मिल रही है कि बीजे पी को बोल जा रहा है तो कहीं न कहीं अपने आप में बड़ा सवाल खड़ा होता है और चुनाव आयोग को इस पर जल से जल मियान लेने चाहिए और इस पर जिलों में यह चुनाव हुआ जिसमें हम आपको बता दें कि बड़े बड़े दिगज नेता भी वोटिंग करने के लिए सुबाही मतलब एकदम अपने मद्दान का उप्योग करने के लिए दीखे बता दें लखनों में जहां केंडरी मंतरी राजनात सिंग मद्दान के लि लेकिन इसके बाद ही सुबाही बेहादी उत्सा देखने को मिला भी थे दिन जब सुबाह से मद्दान चाल वा तो सुबाह बड़े-बड़े दिगज नेता है लेकिन उसके कुछ देर बाद से जो खबरे हैं वो इसके बिलकुल उलट थी क्यों काशिव अलिगड में पता पॉलिंग बूत पर ही तमंचा लेरा दिया क्या मार्क की पुलिस जो मौजूद थी पुलिस सुरक्षा के बीच मतलब वो अंदर कैसा है जब उसके पास तमंचा था बिलकुल जाहिर सी बात ही बहुत अपने आप में एक सुरक्षा में चूप एक राशिद जी बिलकुल आ एक कोई जो है वो अस्तर शस्तर निकाल रहा है इस तरीके की वार्दात को अंजाम देने की कोशिश कर रहा है हम कह सकते हैं कि गुंड़ाई के बल पर जो है वो चुनाव जीतने के हम कह सकते हैं कि वो कोशिश हो रही तो कहीं न कहीं ये योगी सरकार पर कहीं न कहीं एक ब लेकिन अब आपको बताते हैं जो बड़े-बड़े दिगज लोग जिनके वोटर लिस्ट से नाम गायब मिले सबसे पहले नाम आता है कि पूर्फ केंद्रे मंतरी कलराज मिश्र का उसके बाद डी जी पी सुलखान सिंग जो की जाने माने नाम है मतलब इन लोगों के भी वोटर लिस्ट से नाम गायब हो सकते हैं काशिव अगर किसी आम इनसान के हम बात करें तो एकका दुका करके इसे आई तो चलो छोटी मूट गलती हो जाती है एकका दुका गलती हो जाती है लेकिन क वोटर लिस्ट से नाम गायव रहा लखनों में कई जगा ऐसी शिकायते मिली दर्जनु जगा लखनों में यह शिकायते मिली हैं कि वोटर लिस्ट से नाम गायव रही हैं तो आपको बता दें कि लखनों के गोमती नगर के विशालखंड में 17 घरों में किसी का भी नाम नहीं बिल्कुल की बहुत बड़ी बात है और तो महीं बता दे कि आपको के लगनों में डीजी पे सुलखान सिंग की वज़ा जो हम बता रहे हैं आपको उसकी बता दे कि अपार्टमेंट बनाकर लडीए ने नगर निगमों को वोटर लिस्ट नहीं सौपी और ये जो बता रहे हैं जिसके बाद ये बड़े बड़े दिगज नेता है वोट ही नहीं कर पाई कि कोई नेता है तो कोई अपने में बड़ा ओधा रखते हैं तो कई इनके साथ आम इंसान भी हैं सैक्लो परिवा पाई जिनका नाम वोटर लिस्ट से नदारद रहा और वो बिना वोट के हुए निराश होकर वहां से उन्हें जाना पड़ा काशिफ जो उनका हक है उन्हें वहीं नहीं मिला तो मतलब उनके लिए क्या क्या जाए जो मतलब इसका जिम्मेदार कौन होगा राशिद कर देख नहीं न कहीं बहुत बड़ी शर्म की बहुत बड़ी चूप के आखिर लोग तंतर में जिस तरीके से लोगों को वोट देने का अधिकार है लोगों को अपने नेदा चुनने का अधिकार है आखिर में चुनाव आयोग इस बात को लेकर संजीदा क्यों नहीं होता है आखिर जो वोटर लिस्ट है हम प्रधानमंति शीन नरेंदर मोधी जो है वो डिजिटल इंडिया की बात करते हैं वो कहते हैं कि हमारा देश विक्सित हो रहा है हम आज तक अपनी वोटर लिस्ट को ही लेकर गरबड़ी हो रही है हम हमारा चुनावायोग या हमारा जो भी इस चीज क को मेंटेन करता है डिपार्टमेंट वो इस चीज को सुनिश्चित नहीं कर पा रहा है कि वोटर लिस्ट में कौन नाम है कौन जी गया है बहुत सी चीज़े तो ऐसी सामने आती है जो वाकि में बहुत हस्सेपद होती है कोई कोई इनसान तो मरे हो उसको सतरह से बीस साल हो सोची में पलता है जुक्त करते हैं ऑनदागा कि में जब कमिशनल में यह ज चुनाव आयोग के लिक्शन में प Nash אני आाई डी कार्ट होते हैं यह जो का रिकमिशन में जादा तर में थे Dean इए जा अड़वर होता है उसका ह्..! एड्रेस में एक बार तो खाना के चाईना का एड्रेस चाईना हो तो हम जो है तक हम कहते हैं कि चुनाव अयूग इस पर क्हामोष रहता है और हम कहते हैं हमाना भरत भाहारा कई बार देखने को मिलता है कि बेटे की आयू पिता की आयू से जादा है तो कई बार किसी हिरो का फोटो उसके डिकार्ड में चुपकर आ बता है लेकिन इसी के हम आपको बता देए इसी को लेकर कि प्रदेश के पूर्व सी एम और सभा के राष्ट अखिलेश यादव ने को लेकर इन्हीं बातों को लेकर पीम मोदी पर एक निशाना साधा है त्विट के जरी उन्होंने कहा है कि वोटर लिस्टों से नाम गायब ह हो रहे हैं जड़प हो रही है क्या यही डिजिटल इंडिया है वही चीज सामने आगे है निकल कर एक पूर मुख्यमंत्रिया के लिए श्यादव इस चीज़ को समझ रहे हैं और देखे जिस तरीके से हाकिकत बात है क्या आप जो है वोगों को डिजिटलाइज करने की होता है वोटर आइडि घन जब वही चीज नहीं पा रहिए तो पहीं पर यह मशीनE बाकी मशीनों पर कैसा करें जो डिजिटल इंडिया के तहथ और या इप इंडिया के के अंदर ही मतलब कहीं न कहीं विवस्ता के अंदर एक बड़ी खामी है जिसका नुकसान जनता को हो रहा है बिल्कुल राशिट जनता को सीधा सीधा नक्सान हो रहा है क्योंकि जन्ता जो है जन्ता को पांस साल में एक बार मौका मिलता है कि वो अपने छेतर का पने अरिये का नेता चुने और ताकि वो नेता चुन कर ऐसा चुने जिसक度liches आकर विकास गंबिर्रा और दूसरे चरण में ये एक अलग ही मुदाया की वोटर लिस्ट से नाम गायब आप देखना ये है काशिव इसके साथ ही कहना गलत नहीं होगा कि तीसरे चरण में भी जो उन्त तारिक को होने वाला है कि उसमें भी कहीं कोई तीसरा मसला अलग से ना निकल करा ज लेकिन बदस्तूर पहला चरण में भी वही रहा और जैसा कि कल चुनाओं में देखा गया दूसरे चरण में वह वैसे ही रहा तो कहीं ना कहीं तीसरे चरण क्याम उम्मीद जादा अच्छे जादा चलें तो जाहीं सी बात है आपको बता दें दूसरे चरण में 24,622 प्रत स्याशी कहां से जीता है बैरहाल आज के प्रोग्राम में बस इतना ही अगले अगले चरण में फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए दीजे जाज़त नमस्कार और देखते रहे हमारा खास प्रोग्राम सियासत झाल